इस वीडियो में आपको बताऊंगी बेल्ट ब्लाउज को नया लुक कैसे दें। देखिए मैंने बेल्ट ब्लाउज कट कर लिया है, मैं चाह रही हूँ इसको एक नया लुक देने के लिए। तो देखिए ये नीचे का बेल्ट है, ये ब्लाउज है और देखिए ये अस्तर है। ड्राफ्ट अस्तर पर कर लेते हैं। देखिए जो मैंने ये बेल्ट ब्लाउज कट किया है चौदह इंच में कट किया है और ये हमारा फोर्टी फोर साइज़ का है। तो देखिए ये तैयार करेंगे तो हम ये इलेवन इंच आएगा फोर्थ भाग, और ये दो इंच का मार्जिन लिया है। तो कोई भी साइज़ का बनाते हैं दो इंच का मार्जिन ले लें। देखिए इसके मुड्डे मैंने 5.5 इंच लिया है, शोल्डर भी 5.5 इंच लिया था, नेक मैंने कट कर लिया है। और अभी मैं चाह रही हूँ इसको एक नया लुक देने के लिए। तो देखिए सबसे पहले हम नीचे प्लेट की मार्किंग कर लेते हैं। तो नीचे से जैसे हुक पट्टी का सेंटर है यहाँ से सिक्स इंच ले लें और इसमें हमारी 2.5 इंच की प्लेट आएगी। 2.5 इंच के बीच में भी सवा इंच पे मार्किंग कर लेंगे और इस प्लेट की जो लंबाई लेंगे वो साढ़े तीन इंच लेंगे। तो देखिए ये नीचे की प्लेट की मार्किंग हो जाएगी और यहाँ से जो हमारा हुक पट्टी है यहाँ से थ्री इंच ले लेते हैं, ऊपर से थ्री इंच नेक से, और इस तरीके की यहाँ पर डॉट लगाएंगे और यहाँ से इस तरीके की मार्किंग करके जाएंगे मुड्डे की तरफ। तो देखिए इस तरीके से इसकी शेप आएगी। इसको डार्क कर लेते हैं। इसकी जो फिटिंग है काफ़ी अच्छी आएगी। और देखिए यहाँ से आधा इंच का इस तरीके से रहेगा और यहाँ पे आके एक सिलाई का मार्जिन रहेगा और फिर ऊपर जाके फिर आधा इंच हो जाएगा। तो इसकी शेप कुछ इस तरीके से दिखेगी। अभी आपको सिलने का तरीका बताते हैं। देखिए मैंने नीचे उल्टा ब्लाउज रख लिया है, इसके ऊपर अस्तर रख लिया है और इसको पूरा हम स्टिच कर देंगे और इसके बाद प्लेट डाल के इसकी फिनिशिंग देंगे। और उससे पहले यहाँ पे भी एक एक सिलाई डाल देंगे जिससे ये दोनों पीस हमारे तैयार हो जाएंगे। देखिए जैसे मैंने बताया था, मैंने इसको देखिए यहाँ पर भी स्टिच कर दिया है, आर्म होल में स्टिच कर दिया है और एक स्टिच नीचे भी डाल दिया है। और अभी हम प्लेट डाल के इसकी फिनिशिंग देते हैं। तो सबसे पहले हम नीचे वाली प्लेट स्टिच करेंगे। तो देखिए ये प्लेट हमारी स्टिच हो चुकी है और अभी जो हमारी ये प्लेट है यहाँ से लेके मुड्डे तक स्टिच कर देंगे। कहीं से भी एक साइड से स्टार्ट कर दें, जैसे कि मुड्डे से स्टार्ट कर दें। देखिए नीचे से इसी तरीके से ब्लाउज को रख दें और जो बेल्ट है कपड़े की इसको इसके ऊपर रख देंगे। और देखिए एक बेल्ट इसके ऊपर रख देते हैं और एक बेल्ट नीचे की तरफ, क्योंकि थोड़ा एक बेल्ट एक्स्ट्रा ले लेंगे आप तो उससे फिनिशिंग अच्छी आ जाएगी और उससे फिटिंग भी काफ़ी अच्छी आती है। तो अभी हम इसी तरीके से इसको स्टिच कर देते हैं। तो देखिए नेक में मैंने एक गोल्डन कलर की लेस स्टिच कर दी है और देखिए यहाँ पे हमारे हुक्स आ जाएंगे राइट साइड में। जब आप इसकी फिटिंग कर देंगे तो आप देख रहे हैं जो इसकी शेप है कितनी अच्छी लग रही है। पहनने के बाद इसका लुक काफ़ी अच्छा आएगा। तो आप इस आसान तरीके से बेल्ट ब्लाउज को नया लुक दे सकते हैं।
दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि हमारा वीडियो आपको पसंद आया होगा। वीडियो को share करें, लाइक करें, चैनल subscribe करें। Thank you.